आदाब, नमस्कार, नमस्कारम के साथ साथ आज मैं आज मेरे सारे दर्शकों को कहना चाहती हूँ जय जिनेंद्र। आप सबका स्वागत है, खूब अभिनंदन है दूरदर्शन की इस खास प्रस्तुति में, जिसमें आज हम बात करने जा रहे हैं एक पावन पर्व के बारे में, महावीर जयंती। हमारे साथ आज स्टूडियो में जुड़ी हैं निर्मला जी वैद, जो कई सालों से दूरदर्शन के साथ, उसके दर्शकों के साथ जुड़ी हैं, हमें बताने के लिए महावीर जयंती के बारे में। जैन परिवार से तो वो है ही, बल्कि काफ़ी सारी संस्थाओं में जाकर जैन धर्म के बारे में, महावीर भगवान महावीर स्वामी की वाणी के बारे में कई लोगों को, कई हज़ारों लोगों को उन्होंने जागरूक कराया है। उनकी वाणी को अपने जीवन में, अपने व्यक्तित्व में समा कर आज वो हमसे बात करने जा रही हैं एक पावन पर्व महावीर जयंती के बारे में। निर्मला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के स्टूडियो में। बहुत बहुत आपका अभिनंदन कि आज आप यहाँ आई और महावीर जयंती जैसे पावन पर्व के बारे में आज हमसे बात करने जा रही हैं। हमारे दर्शकों को ये बताइए, जैन धर्म में महावीर जयंती की क्या महत्वपूर्णता है, क्या इम्पोर्टेंस है?
श्रुत के मूल स्रोत चैत्य पुरुष भगवान महावीर की एक एक रश्मि को कोटि कोटि प्रणाम। आज भगवान महावीर जयंती के शुभ अवसर पर मैं सभी दर्शकों को भाव भरा जय जिनेंद्र बोलती हूँ, सबका स्वागत करती हूँ। उत्क्रांति की एक लहर, ज्योति की एक निर्धुम शिखा, साहस का अनाम दरिया, कालजयी कृतित्व, पारसधर्मी व्यक्तित्व, संस्कृति का संभ्रांत सौंदर्य और सत्य का महान अन्वेषक किन किन घटकों से निर्मित है भगवान महावीर का जीवन। भगवान महावीर ऐसे युग में पैदा हुए जब हिंसा अधिक थी और अहिंसा कम थी। ईसा पूर्व की छठी शताब्दी का युग आज पूरे विश्व के लिए महायुग बन गया। उस युग में प्लेटो, अरस्तु, कन्फ्यूशियस, सुकरात जैसे महान दार्शनिक और विचारों ने जन्म लिया। उसी युग में भारत की भूमि पर भगवान महावीर अहिंसक और सामाजिक क्रांति के सूत्रधार इस धरती पर अवतरित हुए।
जी।
भगवान महावीर ने अपने अतीन्द्रिय आलोक में अनेक महत्वपूर्ण सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। भगवान महावीर का जन्म जब हिंसा अधिक थी और अहिंसा कम थी, ऐसे समय में हुआ था।
जी।
चैत्र शुक्ला त्रयोदशी का दिन मध्यरात्रि की बेला, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, उच्च ग्रहों की स्थिति, ऐसी स्थिति में भगवान महावीर का प्रकृति ने पूर्ण सुषमा के साथ स्वागत किया और रानी त्रिशला देवी ने सुखपूर्वक एक शिशु को जन्म दिया। स्वयं देवलोक से इंद्र धरती पर आए और उस समय कई इंद्र इंद्रानियाँ आई तो धरती पर पूरा महाप्रकाश हुआ।
जी।
स्वयं इंद्र ने अपने हाथों में शिशु को उठाकर मेरू पर्वत पर जाकर 108 अमृत कलशों से महावीर को स्नान करवाया।
अच्छा।
इतना बालक प्रतिभाशाली, इतना जिसको देखते ही ऐसे लगता था कि कोई दिव्य आत्मा है।
जी।
जबकि जब वो बालक माता के गर्भ में था तब माता ने चौदह महास्वप्न देखे थे।
जी।
तभी पंडितों ने कहा था कि ये बालक कोई दिव्य आत्मा आपके राज दरबार में, आपके राज्य में आने वाली है। राजा को खुशी का पार नहीं रहा। अब बालक का जन्मदिन मनाने के लिए राजा पूर्ण राज्य में खूब जन्मोत्सव धूमधाम से मनाने के लिए पूरी नगरी को सजाया और अनेकों नागरिकों को कर मुक्त कर दिया और जेलों को बंदी मुक्त कर दिया।
जी। अच्छा।
ऐसे उन्होंने इतना महोत्सव धूमधाम से मनाया। तो तभी नामकरण का अवसर आया।
जी।
तो राजा ने कहा कि जब ये बालक गर्भ में आया था तभी हमारे राज्य में ऐश्वर्य की, धन धान्य की, सुख समृद्धि की वृद्धि हुई। इसके अनुसार इस बालक का नाम वर्धमान रखा जाए।
जी।
बाद में बालक के नाम अनेकों रखे गए, महावीर, ज्ञातपुत्र आदि नामों से महावीर प्रसिद्ध हुए।
जी।
उन्होंने अपनी अहिंसा को, ऐसी अहिंसा जो महात्मा गांधी ने भी कहा कि बहुत से महापुरुषों ने अहिंसा का निरूपण किया, लेकिन भगवान महावीर की अहिंसा बहुत गहराई में है। जबकि महावीर के साथ उन्होंने पहले गांधी जी भी एक अहिंसानिष्ठ पुरुष हुए हैं।
जी।
तो गांधी जी ने देखा कि भारत को स्वतंत्र कराया अहिंसा के माध्यम से, कोई तोड़फोड़, कोई सब मूलक प्रवृत्ति नहीं थी।
जी।
तो स्वतंत्र कराने के बाद हम देखते हैं कि दे दी हमें आज़ादी, बिना खड़ग बिना ढाल, साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल। वैसे महावीर ने अहिंसा दी, उसकी अहिंसा, हम ऐसे अहिंसा को मान लेते हैं हिंसा नहीं करना, लेकिन हिंसा नहीं करना एक छोटा सा अर्थ हुआ।
जी।
इस अहिंसा में बहुत गहराई के अर्थ हैं। मान लिया जाए कि अहिंसा कितनी लोकप्रिय बन सकती है। तो अहिंसा से बताया गया कि किसी को सताओ मत, उत्पीड़न मत करो, किसी को धोखाधड़ी मत करो, मारपीट मत करो, गाली गलौज मत करो और किसी के अधिकारों का हनन मत करो, किसी का शोषण मत करो।
जी।
यह अहिंसा की परिधि में सारे आते हैं। जबकि हिंसा से उन्मुक्त होता है तभी अहिंसा की परिधि में आएंगे। तो हमें अहिंसा के अर्थ को समझना होगा। अहिंसा क्या है कि यदि किसी के प्रति हमारी बुरी भावना, बुरा विचार आता है, वो भी हिंसा होती है, उसको भी बदलना चाहिए, अहिंसा में परिणत करना चाहिए।
जी। जी।
एक उदाहरण, एक राजा के पास पुरोहित आता था। पुरोहित आता, उसके साथ अब एक ब्राह्मण और आने लग गया। तो ब्राह्मण ने देखा कि राजा मेरे से कितनी अच्छी बात कर रहे हैं, कितनी कृपा दृष्टि है मेरे पर, मेरे संस्कृत का वाक्य भी सुनते हैं। तो पुरोहित ने देखा कि कहीं ये ब्राह्मण मेरा स्थान नहीं ले ले। तो उसने एक दिन ब्राह्मण से कहा कि तुम राजा के पास आते हो? और राजा बोला, हाँ, मेरे को राजा बहुत अच्छा देखते हैं, मुझे बहुत अच्छा कृपा दृष्टि बरसाते हैं, लेकिन मैं राजा के पास हमेशा आना चाहता हूँ। तो राज उसने पुरोहित ने कहा कि तुम एक काम करो, मुंह पे कपड़ा डालकर फिर राजा से बात किया करो, नहीं तो तुम्हारा थूक उछलेगा और राजा नाराज हो जाएंगे।
अच्छा।
उसने वैसा ही करना शुरू कर दिया। अब देखते देखते राजा को उधर ऐसे बोल दिया कि एक शराबी को आप ब्राह्मण को बुला रहे हो, वो शराबी है और राज्य से निष्कासित है। तो राजा ने देखा एक ब्राह्मण होकर के शराब पीता है, उसको दक्षिणा भी दूंगा लेकिन साथ में दंड भी दूंगा।
अच्छा।
उसने एक लेटर लिखा और उसमें लिख दिया जो भी लिखा और बंद करके उसको दे दिया। अब वो बाहर निकला कि भाई तुम दक्षिणा लेने जा रहे हो, पुरोहित मिल गया, ये लेटर मुझे दो, मैं दक्षिणा दे, दे ले आऊँगा।
अच्छा।
अब वो लेटर लेके भंडार में गया और भंडारी ने जो ही वो पत्र खोला उसमें लिखा था कि इसकी नाक काट करके उसको दक्षिणा दे दी जाए।
ओह!
अब पुरोहित को पकड़ के नाक काट दिया और दक्षिणा दे दी गई। तो देखते देखते दूसरे दिन जब ब्राह्मण वापस आया तो राजा को आश्चर्यचकित हुआ कि ये कैसे आ गया बिना नाक कटे।
हुँ, हुँ।
उसने सारी बात की जानकारी की, पुरोहित का सारा राज खुल गया। पुरोहित को बुलाकर राज्य में उसको दंडित दिया और उसको पद से हटाकर उस ब्राह्मण को वो पद दे दिया। तो बुरे विचार करने वालों को ऐसी बुराई अपने आप ही आ जाती है। तो इसके साथ ही हम महावीर वाणी को अपने हृदय में उतारें।
जी।
अहिंसा का बहुत बहुत महत्व होता है, लेकिन आज जनता अहिंसा के महत्व को समझ नहीं पा रही है कि अहिंसा में कितनी शक्ति है, उसको ध्यान में रखना चाहिए।
जी। आपने बताया जो अ, अहिंसा है वो हम जैसे आज की जनरेशन कहती है फिजिकल वायलेंस, और आप बता रही हैं अबाउट जो विचारों में हमारी वायलेंस होती है उसे भी हम ख़त्म करने की कोशिश करें और अच्छे विचारों के साथ अपना जीवन व्यतीत करने की जो हमारी सार्थक कोशिश होती है उसके बारे में जो जैन धर्म है वो ना केवल फिजिकल वायलेंस बट कि विचारों में जो होने वाला वायलेंस है उसे भी ख़त्म करने की और बंद करने की जो एक सार्थक कोशिश है। सो, अहिंसा एक एक ऐसा मूल उद्देश्य है जो हमें जैनिज़्म सिखाता है। इसके अलावा भी पांच और चीज़ें हैं, जैसे ब्रह्मचर्य है, अहिंसा है, और ऐसे क्या मूल विचार है जैन धर्म के, आज हमें हमारे दर्शकों को बताइए।
अहिंसा का पूरा आपको बताऊं कि अहिंसा भगवती के मंदिर में देव होते हैं दर्दीले दिल के, चमकीले पाषाणों के नहीं। भगवान महावीर की अहिंसा को उन्होंने सिद्धांतिक दर्शन को प्रायोगिक भूमिका पर महावीर ने लाया और आज भी अहिंसा प्रशिक्षण की योजना बनाई जा रही है और शस्त्र परिसीमन संधि भी एक ऐसा ही कारगर प्रयोग है।
जी।
ऐसे प्रयोगों की संख्या बढ़े तो वो दीर्घकाल तक प्रभावी रहे। इससे भी महत्वपूर्ण बात है कि मनुष्य के मस्तिष्क में रहे हिंसा के केंद्रों को निष्क्रिय कर देना। तो इससे क्या होता है कि मानवता की मुस्कान को बचाया जा सकता है। अहिंसा एक बहुत बड़ा तथ्य है। सबसे पहले अहिंसा ही परम ब्रह्म है, अहिंसा ही परम धर्म है, अहिंसा ही सब कुछ है। इसके अलावा भी भगवान ने अनेकांत का सिद्धांत दिया, अपरिग्रह का सिद्धांत दिया। अपरिग्रह ये आप जो बता रहे हैं वो पांच महाव्रत है।
जी।
भगवान ने जो <clears throat> दिया वो है अनेकांत, अपरिग्रह और समता दर्शन, ये भगवान के दर्शन थे।
जी।
तो इसमें भगवान ने <clears throat> अपरिग्रह परमो धर्म का बताया कि अपरिग्रह परम धर्म है, यानी परिग्रह का सीमाकरण करो, यानी धन की इतना इकट्ठा मत करो, उसकी थोड़ी सीमा रखो, तभी आदमी सब सावधानी से समता से जी सकते हैं।
जी।
अपरिग्रह यानी इसके साथ साथ अल्पीकरण के साथ महावीर ने बताया कि आप जो ये परिग्रह कर रहे हैं उस अर्जित धन का विवेक भी सीखो, उसको कैसे खर्च करना।
जी।
लेकिन आज तो देख रहे हैं कि व्यक्तिगत उपभोग बढ़ता ही जा रहा है। एक तरफ देखते हैं कि बड़ी बड़ी अट्टालिकाओं में रहने वाला व्यक्ति इतना खर्च कर रहा है अनाप शनाप, दूसरी तरफ एक झुग्गी झोपड़ी में रहने वाला व्यक्ति जिसको एक समय का खाना भी नसीब नहीं होता, उसकी ओर क्यों नहीं देखा जा रहा है? खाली अपने लिए ही व्यक्तिगत धन की खर्चा हो रहा है।
जी।
तो इसके लिए हमको चाहिए कि व्यक्ति अपने को धन का मालिक नहीं समझकर धन का ट्रस्टी समझे, तो ये आर्थिक विषमता नहीं होगी, गरीबी नहीं होगी, शोषण नहीं होगा। लेकिन आज तो व्यक्ति चाहता है धनवान और प्रतिष्ठित होने की महत्वाकांक्षा में अन्याय, शोषण और अनेकों ऐसे कुकृत्य कर रहा है कि जिससे मानवता करहा रही है। तो इसके लिए हमें सीखना होगा कि व्यक्तियों को, नागरिकों को यह बताना होगा कि वे धन का अल्पीकरण करें और ऐसे तो आकांक्षाएं आकाश के समान अनंत है, उसका कोई अंत नहीं है।
जी।
जितनी आकांक्षा बढ़ाओगे बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, उसका कोई संयम नहीं है।
जी।
गुरुदेव तुलसी ने कहा संयम है खलु जीवनम, संयम ही जीवन है। संयम के साथ जियो तो दुनिया अच्छी तरह चलेगी, मानवता की मुस्कान अच्छी तरह रहेगी।
बिल्कुल।
लेकिन आज हम देख रहे हैं कि परिवारों में भी अहेतुक लड़ाइयाँ हो रही है, जिसका कोई नहीं है।
जी।
फालतू की लड़ाई, कल्पना की लड़ाई। एक कल्पना लड़ाई ऐसी होती है कि पति पत्नी के बीच में आपस में झगड़ा हो गया, तो पति बोलता है कि मैं अपने बेटे को वकील बनाऊंगा, पत्नी बोलती है नहीं मैं बीमार रहती हूँ, मैं तो पत-, बेटे को डॉक्टर बनाऊंगी।
जी। अच्छा।
अब दोनों में इतना झगड़ा बढ़ा, इतना झगड़ा बढ़ा कि आसपास के पड़ोसी सारे इकट्ठे हो गए। तो उनमें एक समझदार व्यक्ति था, उसने कहा कि भाई आप ऐसे झगड़ रहे हो, कम से कम अपने लड़के को तो बुलाकर पूछो कि उसका क्या मन है, उसका मन में तो जानो, हाँ वो क्या बनना चाहता है।
अच्छा। कि वो क्या बनना चाहता है। हाँ।
तब वो पत्नी तपाक से बोली, अभी लड़का तो पैदा ही नहीं हुआ है, तो फिर पहले ऐसे लड़ाई क्यों शुरू कर दी आपने? ये होती है अहेतुक लड़ाइयाँ, काल्पनिक लड़ाइयाँ।
जी।
इससे परिवार, समाज, ये सब में एक अशांति सी फैल जाती है।
जी।
यदि भगवान महावीर की इस बात को समझ लिया जाए तो ये सब समस्या का समाधान हो सकता है। इसके तीन सूत्र है, सामंजस्य, समझौता और व्यवस्था। यदि ये तीन सूत्र अपना लिए जाएं तो इस समस्या का समाधान हो सकता है।
जी। आप आप जिस चीज़ की बात कर रहे हो उसका जो मुझे समझ में आता है, जो आज की जो जनता और आज के दर्शकों के साथ जो हम जुड़ते हैं, हम जो समझते हैं, मुझे लगता है कि इसके दो कारण हैं।
लेकिन
एक तो हम में संयम की कमी बहुत है। आज की जो दुनिया है वो इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, इतना कुछ हमारे आसपास चल रहा होता है कि हमारे पास समय नहीं होता।
बिल्कुल बिल्कुल,
हम इतनी हम इतने छोटे से समय में सब कुछ करना चाहते हैं और उसी उसी वजह से शायद हम अपनी स्वास्थ्य पे ध्यान नहीं दे पाते, हम अपनी मेंटल हेल्थ पे ध्यान नहीं दे पाते, हम अपने आसपास के रिश्तों, बच्चों पे ध्यान नहीं दे पाते।
और अपने बच्चों को पर ध्यान नहीं दे पाते, गृहस्थी पर ध्यान नहीं दे पाते,
ये भी एक कारण है। दूसरा यह कारण है कि आज की मेंटल हेल्थ की जो प्रॉब्लम्स है उससे गुस्सा, मतलब स्वास्थ्य का ये होना, कम्युनिकेशन का जो ब्रेकडाउन होना, अहंकार, क्रोध, पैसे का घमंड, ये बहुत ज़्यादा होता है।
क्रोध, अहंकार, ये बहुत ज़्यादा हो रहे हैं।
इन सब इन सब के वजह से जो महावीर स्वामी की जो वाणी है, जो हम बताते हैं कि संयम से जियो, अपने पास जितना पैसा है उसी में आप खुश रहो, ये सारी चीज़ें आज की जो डेट है, आज की जो जनरेशन है उसमें बहुत रेलेवेंट है, उसकी आज बहुत मान्यता है। तो हमें ये बताइए कि महावीर स्वामी की इस वाणी को आज की जो जनता है, आज की जो यूथ है, हम जैसे लोग उसे किस प्रकार हम फॉलो करें अपनी ज़िंदगी में। आप जो ये छोटी-छोटी, अ, किस्से बता रहे हैं, छोटी जो कहानियाँ बता रहे हैं, वो बहुत मज़ेदार हैं और उससे ही हमें समझ आता है कि हम कभी-कभी ऐसी बेवकूफ़ी वाली चीज़ें कर देते हैं जिसका कोई, जैसे ये पति-पत्नी अभी जो झगड़ा कर रहे थे, बच्चा ही नहीं है, बट ये, ये भी होता है कि हम शायद अपने आप में ही कहीं खुश नहीं हैं। यही कारण है कि हम ये जो गुस्सा, क्रोध, ये हम दूसरों पे निकालते हैं और सबसे जो बेचारे होते हैं वो हमारे पार्टनर्स होते हैं या बच्चे होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये दो चीज़ें हम महावीर स्वामी की इस वाणी के साथ किस तरह से उसे अपनी ज़िंदगी में उतार कर आगे बढ़े?
इसके लिए भगवान महावीर ने अनेकांत का सिद्धांत दिया।
जी।
अनेकांत बहुत महत्वपूर्ण सिद्धांत है। अनेकांत यानी सबको साथ लेकर चलना, एक ही बात को एक पहलू से नहीं देखकर बहुत से पहलुओं से उसको देखना।
जी।
जो मैं कहता हूँ वो ही सत्य है, ये नहीं, वो भी कहता है वो भी ही किसका भी लगाएं तो इतने झगड़े, इतना मन मुटाव नहीं हो सकता।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
स्यादवाद यानी अनेकांतवाद दार्शनिक क्षेत्र में वह सम्राट है जिसके सामने आते ही विवाद, कलह, द्वंद्व आदि समाप्त हो जाते हैं और व्यक्ति शांति महसूस करने लगता है। दार्शनिक क्षेत्र में स्यादवाद वह सम्राट है जिसके सामने आते ही ईर्ष्या, द्वेष, कलह, अनुदारता आदि दोष भयभीत होकर दूर भाग जाते हैं।
अच्छा।
अनेकांत की परिधि में रहना एक बहुत बड़ी चीज़ है। श्री राधा कृष्ण जी ने भी कहा कि जब कभी विश्व में शांति का साम्राज्य होगा तो अनेकांत के द्वारा ही हो पाएगा। तो अनेकांत यानी मतलब लोकतंत्र के चार बिंदु हैं: स्वतंत्रता, सापेक्षता, सह अस्तित्व और स्वतंत्रता।
जी।
चार ऐसे सापेक्षता भी है, सह अस्तित्व भी है, और ये चार बिंदु अनेकांत के हैं। जो लोकतंत्र को समझ लेता है वो अनेकांत को समझ लेता है, और जो अनेकांत को समझ लेता है वो लोकतंत्र को समझ लेता है।
जी।
तो अनेकांत एक ऐसी चीज़ है जिससे बहुत से झगड़े, बहुत से विवाद खत्म किए जा सकते हैं और व्यक्ति सुख शांति की ज़िंदगी जी सकता है। इसके साथ ही भगवान ने बताया कि आप किसी भी अपने दिल में सरलता रखो, छल प्रपंच मत रखो और संयम से जीना सीखो।
जी।
अब महामात्य चाणक्य एक झोंपड़ी में रहते थे, तो वहाँ पर टूटी फूटी झोंपड़ी थी, वहाँ पर अपना जीवन बसर कर रहे थे।
जी।
तो महामात्य के मन में आया कि अकाल पीड़ितों के लिए सर्दी का मौसम है, कुछ ऊनी कपड़े और कंबल इकट्ठे कर दिए जाए।
जी।
देखते देखते शाम तक उनकी झोंपड़ी में कंबलों का ढेर लग गया।
अच्छा।
अब उन कंबलों को देखकर एक चोर के मन में आया चोरी करने का, तो उधर झोंपड़ी की तरफ चला गया। उसी समय एक विदेशी महामात्य से मिलने के लिए आए।
अच्छा।
तो विदेशी ने देखा कि इतने सारे कंबल पड़े हैं और महामात्य तो एक फटे पुराने कंबल ओढ़ के बैठे हैं। तो उन्होंने प्रश्न किया कि महामात्य, आपके पास इतने सारे कंबल पड़े हैं, फिर भी आप ये फटा पुराना कंबल ओढ़कर क्यों बैठे हैं? तो महामात्य ने मार्मिक उत्तर दिया कि जो कंबल हैं वो सारे जनता के लिए हैं, मेरे लिए नहीं है।
जी। अच्छा।
मेरे लिए मेरा ये कंबल अच्छा है बस। तो वो विदेशी देखकर अवाक रह गए, आश्चर्यचकित हो गया कि देखो कैसा महान व्यक्तित्व है, कितनी है इसमें महानता।
जी।
इसके इसे एक इस्लाम धर्म के चौथे खलीफा हुए हैं हजरत अली।
जी।
तो वो भी प्राचीन समय की बात है, और जब भी काम करने बैठते राजकीय तो दो दीपक जलाकर, दो दीपक रखते थे पास में।
अच्छा।
तो वो अपना राजकीय काम कर रहे थे, उसी समय दो सरदार उनसे मिलने के लिए आए।
अच्छा।
तो सरदार ने देखा कि उनको इशारे से कहा बैठ जाओ। तो और महा वो अली साहब अपने काम में लगे हुए थे, राजकीय कार्य कर रहे थे।
जी।
अब जो ही उनका राजकीय काम पूरा हुआ तो उन्होंने उस दीपक को बुझा दिया और दूसरा दीपक जला लिया। अब वो सरदार आश्चर्यचकित हो गए। उन्होंने पूछा कि अली साहब ऐसा क्यों कर रहे, एक दीपक को बुझाया, एक को जलाया, ये क्या है?
हम्म। हम्म।
वो समझ रहे हैं आप, ये मेरा दीपक राजकीय कार्य के लिए है और ये दीपक निजी कार्य के लिए है, आपसे निजी बात करना है इसलिए मैंने ये दीपक जलाया है।
अच्छा।
सरदार दोनों उनकी ईमानदारी की भूरी भूरी सराहना कर लगे।
जी।
तो आज जो प्रशासन में काम कर रहे हैं उनमें भी ऐसी ईमानदारी, ऐसा एक मनोभाव होना चाहिए जिससे लोकतंत्र सफल हो सकता है। आज हम देख रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी अपने निजी कार्यों के लिए अपनी ही संपत्ति खर्च कर रहे हैं।
जी।
कितना ये एक प्रेरणा की बात है, एक समाज को क्या, परिवार को क्या, जनता को क्या, एक प्रशासन के नेताओं को क्या, सबके लिए एक सीखने की बात है कि किस तरह हम भी जब भी प्रशासन में काम करें तो अपना निजी काम निजी धन से करें, प्रशासन का काम दूसरे तरीके से करें, तभी एक सफलता लोकतंत्र की हो सकती है।
जी।
इसके अलावा हम देखते हैं कि आज व्यक्ति में कितना छल प्रपंच भरा है, सरलता रही नहीं। अब एक छोटे से बच्चे को देख लीजिए, उसमें भी सरलता नहीं है। एक समय समय था बच्चा कितना सरल होता था।
जी।
आज एक माँ ने कहा, बच्चे मैं सफाई कर रही हूँ, ये डिब्बे पड़े हैं, उन पे तुम लेबल लगा दो।
जी।
बच्चे ने क्या किया कि चीनी के डब्बे पर नमक का लेबल लगा दिया।
अरे!
माँ ने कहा, भाई ये क्यों कर रहे बच्चे, ये क्या बात है?
हम्म।
अरे माँ तुम समझते नहीं हो, चींटियों को धोखा देने के लिए मैंने चीनी पे नमक का लेबल लगाया है।
<laughs>
अब देखिए आज एक बच्चा भी कैसा धोखाधड़ी सीखता है। तो ये सब व्यक्ति में जब महावीर की वाणी आती है, महावीर की अहिंसा इतनी शक्ति से भरपूर है, इसकी शक्ति को पहचाना नहीं जा रहा है, इसीलिए व्यक्ति ऐसे कार्य कर रहे हैं।
जी।
लेकिन महावीर का सिद्धांत तो ऐसा है कि वो सत्य के प्रवक्ता थे, सत्य के व्याख्याता थे और सत्य के अधिवक्ता थे।
जी।
तो उनकी जो भी उन्होंने कहा सत्य में बनकर कहा, ऐसे तभी वो महावीर बने। महावीर को हम किसी संप्रदाय के किसी संकीर्ण दायरे में नहीं बांध सकते। वो पूरे विश्व के लिए, पूरे सभी के लिए एक भगवान है, उनको कभी हम सीमा में नहीं बांध सकते। महावीर विष पाई इस मृत्यु लोक में, खोजे जिन्होंने अमृत कण, महाप्राण मन महावीर को मेरा अपना भाव समर्पण, मेरा अपना भाव समर्पण।
अरे वाह!
लाखों लाखों लोगों की तुमने प्यास बुझाई है, अनगिन आस्थाओं की तुमने बगिया महकाई है, अनेकांत का दर्शन तुम्हारी एक है मौलिकता, तभी ज्वाल पर बैठा विश्व देता तुम्हें बधाई है, तभी ज्वाल पर बैठा विश्व देता तुम्हें बधाई है। तो अनेकांत के दृष्टिकोण को अपनाएं, अपरिग्रह के दृष्टिकोण को अपनाएं, उसके बाद हम भगवान महावीर की जो अहिंसा है उसको समझें।
जी।
अब एक हम आलस और मूर्छा में अपना समय गंवा देते हैं।
जी।
एक सन्यासी आया, उसके पास एक पारसमणि थी, उसने एक गरीब व्यक्ति को पारसमणि दी और छः महीने का समय बताया, उसको छः महीने का समय दे दिया। पारसमणि वो होती है जिससे लोहे को सोना बनाया जा सकता है।
जी।
अब छः महीने का उसके पास समय था, लेकिन उसने दो तीन महीना तो ध्यान ही नहीं दिया। अभी छः महीने है, छः महीने है, कर लेंगे कर लेंगे, <laughs> ऐसे करते करते छः महीने भी उसने बिता दिए।
जी।
अब छः महीना पूरा होते ही सन्यासी आया और बोला, भाई पारसमणि दो, सोना बनाया तुमने? नहीं, मैंने तो कुछ भी नहीं बनाया।
हम्म, हम्म।
तो अभी समय ला, तुम मेरे को तुम्हारे घर में जितना भी लोहा है वो मेरे को ला के दे, मैं इसको छुआ के तुम्हारा सोना बना देता हूँ। अब वो गरीब व्यक्ति था, उसके पास कोई लोहे की चीज़ भी नहीं थी। खोजते खोजते एक सुई मिली, तो सन्यासी ने एक सुई को ही उसको पारसमणि से छू करके सोना बना दिया। जब व्यक्ति के पास पारसमणि थी तब भी आलस्य, मूर्छा और अज्ञान के कारण वो वो सोना नहीं बना पाया।
जी।
तो हमारे पास भी भगवान महावीर के ऐसे ऐसे सिद्धांत है, ऐसी एक पारसमणि है, लेकिन हम आलस्य और अज्ञान के वशीभूत, मूर्छा के वशीभूत होकर उसका उपयोग नहीं कर रहे हैं।
जी।
यदि उसका उपयोग करे, कर दिया जाए तो हम अपनी अंतर्दृष्टि को भी खोल सकते हैं।
जी।
ईसा मसीह ने एक युवक को जिसके आंखें नहीं थी उसको बुलाकर उसको उसने कहा, गुरुवर मुझे आंखें दे दीजिए। उनका भी दया आई, उसको आंखें खोल दी, आंखें हो गई। अब थोड़े समय बाद ईसा मसीह ने देखा कि वो व्यक्ति तो एक वेश्या के पीछे दौड़ रहा है, लड़कियों के पीछे दौड़ रहा है।
अच्छा।
ईसा मसीह ने कहा कि भाई तुमने, मैं मैं तुमको कितना अच्छा समझ के तुमको आंखें दी है और तुम उसका ये उपयोग कर रहे हो, ऐसे गलत काम कर रहे हो। उसने कहा मेरी गलती नहीं है ईसा मसीह जी, गलती आपकी है।
अच्छा।
आपने मुझे बाहर की आंख दी लेकिन अंतर की दृष्टि नहीं खोली, अंदर में मुझे क्या है वो आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया, मुझको ऐसा ज्ञान नहीं दिया, तो ये गलती तो आपकी है। तो हमें जब बाहर की आंख खुलती है, वो सब जानते हैं, संसार को देख रहे हैं, दुनिया को देख रहे हैं, लेकिन अपने अंदर कितना ज्ञान भरा है, कितनी शक्तियां भरी है, वो हम नहीं देख पा रहे हैं।
जी।
उसको सुझाने के लिए, उसको सुलझाने के लिए, उसको बताने के लिए एक गुरु होना चाहिए। हमारे गुरुदेव आचार्य तुलसी ने ये बहुत अच्छा काम किया। उन्होंने अणुव्रत का प्रवर्तन किया। अणुव्रत यानी छोटे-छोटे नियम जिससे हम अपने जीवन को बदल सकते हैं। महावीर ने दो वर्ग बताए थे, एक महाव्रत और दूसरा अणुव्रत। महाव्रत हर कोई नहीं बन सकता, लेकिन अणुव्रत तो एक व्यक्ति के लिए छोटे-छोटे नियम अपने जीवन में उतार कर अपने जीवन को प्रकाशित कर सकता है।
जी।
तो गुरुदेव तुलसी ने
ये इसीलिए होता है क्योंकि कहीं ना कहीं शायद हम अपने आप से ही जुड़े नहीं हैं। जो आप बोल रहे थे ईसा मसीह ने उस लड़के की आंखें खोल दी, अंदर की, उसके अंतर्मन की आंखें नहीं खोल पाए, क्योंकि हम कहीं ना कहीं अपने आप से ही जुड़े नहीं हैं। ये भी कहते हैं कि आपके अं-, आप कोई भी अगर काम करने जा रहे हैं, आपके मन में कहीं ना कहीं छोटी सी एक आवाज़ आती है कि ये काम करो या ये काम मत करो, वो आपके अंतर्मन की आवाज़ है। बट कहीं ना कहीं हमने उसको इतना दबा दिया है कि हम वो सुनना नहीं चाहते। तो कहीं ना कहीं वो हमारे अंतर्मन की वाणी है, हमारे गुरु की वाणी है या भगवान की वाणी है, आप कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि हर इंसान के अंदर, छोटा बच्चा हो, बूढ़ा हो, बड़ा हो, उसके अंदर भगवान कहीं ना कहीं समाये हुए हैं। हम अंदर ही अपने अंदर खुश नहीं हैं, हम बाहर की जो सिखाई हुई महावीर की वाणी, अपने अपने गुरुओं की वाणी, अपने ईश्वर की वाणी को इसीलिए नहीं सुन पाते क्योंकि जैसा मैंने कहा, हम धन जुटाने की इस कोशिश में लगे हुए हैं, हम अपने अंदर ये जो बाहर की इतनी सारी डिस्ट्रैक्शंस हैं उसमें ही इतना खो चुके हैं, पैसा कमाने में, भाग दौड़ की दुनिया में इतने खो चुके हैं कि हम शायद कहीं ना कहीं अपने आप से जुड़े नहीं हैं, हम अपने अंदर ही खुश नहीं हैं। तो इसके बारे में भी एक कथा है जिसके, जिसका एक आपने बहुत खूबसूरत उदाहरण दिया था आ, कि मंथन के समय जो आ, खुशी का जो घड़ा था वो मिला था, उसके बारे में भी हमें बताइए, वो बहुत ही खूबसूरत कहानी है।
उनमें राक्षसों में और देवताओं में युद्ध हुआ, तो उनके एक आनंद का घट हाथ में लगा।
जी। जी।
तो आनंद का घट देवताओं ने सोचा कि आनंद का घट हमारे हाथ में आया है, इसको इस खोले में छोड़ देंगे तो राक्षस लेके आनंद मग्न हो गए, उत्पात मचा देंगे।
अच्छा।
तो उन्होंने सुरक्षित स्थान की खोज की कि इसको हम एक सुरक्षित स्थान पर रखें ताकि वो सुरक्षित रह सके।
जी।
खोजते खोजते उन्हें एक सुरक्षित स्थान मिला, वो था मनुष्य का हृदय। वहाँ पर उन्होंने उस घट को स्थापित कर दिया। क्यों? क्योंकि मनुष्य का हृदय ही ऐसा स्थान है जहाँ पर कोई नहीं देखता और सब चारों तरफ घूम रहे हैं, चारों तरफ नज़र दौड़ा रहे हैं, लेकिन उस आनंद घट को जहाँ पर रखा हुआ है उस हृदय को कोई नहीं देखता। तो आज भी वो आनंद का घट वहाँ सुरक्षित पड़ा है, जिसको हम आनंद केंद्र बोलते हैं।
जी।
उस केंद्र पर ध्यान करने से हमें आनंद घट की प्राप्ति होती है, आनंद प्राप्त होता है। लेकिन अपेक्षा है हम उस ध्यान को करें, आनंद केंद्र पर उस ध्यान को करके देखें। यहाँ पर हमारे आचार्य महाप्रज्ञ जी ने गुरुदेव तुलसी के कहने से प्रेक्षा ध्यान का निरूपण किया। तो प्रेक्षा ध्यान की पद्धति आज पूरे संसार में, पूरे विश्व में फेमस है।
जी।
और यहाँ अपने हैदराबाद में तो हमने प्रेक्षा ध्यान के हर पुलिस अकादमी में ऐसे शिविर लगाए हमने, मैंने भी साथ में। तो वहाँ पर बहुत से पूरे ऑल इंडिया से ऑफिसर आते और उनका इतना बदलाव होता, जो आपने कहा क्रोध और अहंकार, क्रोध से अहंकार से भरे हुए आकर के उस ध्यान की पद्धति को उन्होंने सीखा और उनको इतना आनंद आया कि उनके कितने लेटर मेरे पास आए कि हाँ सचमुच में ये एक ऐसी ध्यान पद्धति है, हमारा घर स्वर्ग बन गया है, हम कितने क्रोध और अहंकार से भरे थे, हम पूरे बदल गए हैं।
जी। जी। जी।
तो ऐसी ध्यान पद्धति थी। तो भगवान महावीर भी एक ध्यान योगी थे। आज के इस तनावपूर्ण माहौल में ध्यान की पद्धति ऐसी पद्धति कारगर सिद्ध हो सकती है कि हम अपने आप के अंतर का बदलाव कर सकते हैं।
जी।
लेकिन अपेक्षा
निर्मला जी, आज दूरदर्शन के इस माध्यम से ये जो ध्यान पद्धति के बारे में आप बात कर रहे हैं, जिसने काफ़ी सारे अफसरों की ज़िंदगी में बदलाव लाया है, उन्हें कई उन्हें उन्हें संयम सिखाया है, क्रोध और अहंकार के इस बवंडर से उन्हें बाहर निकाला है। इस ध्यान पद्धति के कुछ गिने चुने टिप्स अगर आज दूरदर्शन के माध्यम पे महावीर जयंती के इस पावन अवसर पर आप हमारे दर्शकों के साथ अगर शेयर कर सकते हैं तो हम जैसे लोगों का भी थोड़ा बहुत उद्धार हो जाएगा। तो कुछ ऐसी छोटी मोटी टिप्स जो हम घर पे बैठ के ध्यान पद्धति के इस टिप्स को अगर फॉलो कर सकते हैं तो आज हमें दूरदर्शन के इस माध्यम से प्लीज़ बताइए।
ऐसा है हमारा अभी गुरुदेव तुलसी का अणुव्रत जो मैंने बताया छोटे छोटे नियम है तो वो अमृत महोत्सव के रूप में इस साल उसको मना रहे हैं।
जी। अच्छा।
पिचहत्तर साल हो गए सेवेंटी फाइव तो उसको अमृत महोत्सव रूप देके पूरे विश्व में इसको मनाया जा रहा है, भारत में ज़्यादा मनाया जा रहा है।
जी। जी।
तो उसमें छोटे छोटे टिप्स है। अब ऐसे तो आचार्य महाश्रमण जी है तो वर्तमान में वो अणुव्रत यात्रा कर रहे हैं।
जी।
अणुव्रत यात्रा के माध्यम से उन्होंने छोटे छोटे गांव में ऐसे संकल्प करवाए हैं, नशा मुक्ति, नशा मत करो, ईमानदारी से रहो, संप्रदाय के प्रति जो आज झगड़ा हो रहा है सद्भावना रखो उसके प्रति, सब संप्रदाय अच्छे हैं, किसी के प्रति उंगली मत उठाओ, संप्रदाय सब अच्छे हैं, उसके मानने वाला व्यक्ति भी अच्छा होना चाहिए।
अच्छा। जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और नशा मुक्ति है, ये संप्रदाय की सद्भावना है और ईमानदारी है, ये सब यदि जीवन में उतारते हैं तो एक वातावरण बहुत अच्छा बनता है।
जी।
ऐसे संकल्प वे गांव-गांव में जाकर के आचार्य महाश्रमण आज भी करा रहे हैं, जिससे गांव में बहुत बदलाव आ रहा है।
जी।
बहुत से व्यक्तियों को हमने देखा है कि आचार्य महाश्रमण जी वीडियो के माध्यम से देखा कि जहाँ भी उनको उपदेश दे रहे हैं, ऐसे सिगरेट के बंडल के बंडल तोड़ के फेंक रहे हैं। वे उनको बताया जा रहा है कि भी आप कैसे नशा कर करके अपने जीवन को खराब कर रहे हैं, अपने परिवार को खराब कर रहे हैं।
अच्छा।
तो इससे गांव में भी बहुत बदलाव आ रहा है। तो इसके लिए कुछ नियम, कुछ हम प्रयोग करेंगे।
जी।
जैसे इसमें प्रेक्षा ध्यान पद्धति में एक तो महाप्राण ध्वनि है, उसके बाद एक दीर्घ श्वास प्रेक्षा है, और उसके बाद हम ये जो हमारे तेरह चैतन्य केंद्र है हमारे शरीर में पूरे, तो उन पर यदि एक एक चैतन्य केंद्र का अभी वर्णन करूं तो बहुत समय हो जाएगा।
अच्छा। जी। जी। <laughs>
तो मतलब एक एक ध्यान केंद्र पर, अब आनंद केंद्र है उस पर आप हरे रंग का ध्यान करिए, ग्रीन कलर का।
जी। जो आप बता रहे थे हमें जैसे आपने कई शिविर किए हैं जिसमें काफ़ी सारे अवसर आए थे, जिनकी ज़िंदगी में बहुत सारे सुधार आए हैं, जिन्होंने क्रोध और अहंकार जैसे जो बुरे विचार है, बुरी धारणाएं हैं, उससे वे बाहर निकले, हमारी नशा मुक्त भी हुए हैं।
नशा मुक्त भी हुए, नशा मुक्त भी हुए।
तो आज हमारे दर्शकों को दूरदर्शन के इस माध्यम से बताइए कि किस तरह से इन छोटे छोटे नियमों को हम अपने जीवन में इम्बाइब करके हम उसे कैसे अपने जीवन को एक बहुत ही खूबसूरत सा सफ़र बनाएं, एक बहुत ही हेल्दी सफ़र बनाएं। महावीर वाणी की इस विचारों को किस तरह से हम अपने जीवन में उतारें, ये भी हमें बताइए।
महावीर वाणी हमारे लिए एक बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन हम देखते हैं कि महावीर जयंती आती है और उनकी पूजा अर्चना की जाती है और वो वहीं समाप्त हो जाती है।
जी।
आज उनके अनुयायी भी भगवान महावीर की पूजा करते हैं, लेकिन उनके विचारों की पूजा नहीं की जा रही है।
जी।
मेन तो उनके विचारों को जब तक हम अपने जीवन में नहीं उतारते हैं तब तक बदलाव आना मुश्किल है।
बिल्कुल।
और तो क्या, अब ऐसा संक्रांत होता है आदमी के दिमाग में, कोई भी बात ऐसी संक्रांत हो जाती है कि उसको समझ में नहीं पाते हैं। अब एक बुढ़िया थी, वो अपने सिर पे एक पोटली लेके जा रही थी, गांव जाना था उसको।
अच्छा।
रास्ता में एक घुड़सवार मिल गया, तो उसको उसने देखा कि घुड़सवार घोड़े पे है, मेरी पोटली ले जाएगा, वहीं मुझे जाना है, तो वहाँ रख देगा, मेरा भार हल्का हो जाएगा।
हम्म।
तो उसने कहा भाई तुम मेरा पोटली है जो वहाँ रख दो ना, उस गांव में रख देना, मैं ले लूँगी।
अच्छा।
उसने सोचा मैं क्यों उसका भार ढोऊँ, तुरंत उसने मना कर दिया, नहीं मैं नहीं ले जाता। अब वो थोड़ी दूर घुड़सवार आगे बढ़ा, उसके मन में आया कि अरे इसके पास क्या माल होगा, क्या धन होगा, मैंने बेवकूफ़ी करके उसको मना कर दिया, उसका पोटली ले लेता हूँ।
हम्म।
तो वह बुढ़िया पास तक आई, मैं रुका रहा। बुढ़िया पास में आई, कहा लाओ माँ जी आपकी पोटली दे दो, मैं ले लेता हूँ। नहीं अब नहीं दूंगा, जो बात तुमको कह गया भगवान वो बात मेरे को भी कह गया, जो दिमाग में तुम्हारे बात आई वो दिमाग में मेरे भी बात आ गई, अब वो पोटली तुमको नहीं दूंगी। तो इस तरह है विचार एक दूसरे के संक्रांत होते हैं, वो मालूम नहीं पड़ता कि किस तरह एक विचार एक दूसरे में संक्रांत हो जाते हैं।
जी।
तो इसके लिए विचारों की भी एक शुद्धि होनी चाहिए, भाव शुद्धि होनी चाहिए।
जी।
तो इसके कुछ प्रयोग करें तो हमें मालूम पड़ता है कि कैसे भाव शुद्धि होती है, कैसे विचार हमारे संक्रांत होते हैं। और जब अपना काम होता है तब तो व्यक्ति एक अलग तरह से करता है, और जब दूसरे का काम होता है तब उसमें उसे लूण लखन सब मिला देता है।
बिल्कुल।
तो एक राजा ने कहा भाई ये तालाब है वो सुबह तक दूध से भर जाना चाहिए।
अच्छा।
पूरे नागरिकों को बोल दिया मेरा तालाब नया खुदवाया हूँ, उसको दूध से लबालब भर देना, तभी इसका मैं इनोग्रेशन करता हूँ।
अच्छा।
अब एक व्यक्ति ने सोचा कि सारे तो दूध डालेंगे, मैं एक लोटा पानी डाल देता हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है।
<laughs> ओ,
अब उस एक ने सोचा कि एक लोटा पानी डाल देता हूँ, पूरे ने यही बात विचार संक्रांत हो गया और सबने उसमें लोटा भर भर के पानी डाल दिया।
सबने।
अब सुबह उठे तो पूरा तालाब पानी से लबालब। तो दूसरे की जब बात होती है तब आदमी ऐसा हो जाता है और अपनी बात होती है तो ये स्वार्थ की मनोवृत्ति नहीं होनी चाहिए। स्वार्थी आदमी अपना देखता है, दूसरे का नहीं देखता। अब राजा के सौ राजकुमार थे।
जी।
राजा ने अपना उत्तराधिकारी चयन करने के लिए सौ राजकुमार के खाने की व्यवस्था करी। खाने की व्यवस्था करी तो सबको एक हॉल दे दिया और कहा भी आज तुम लोग सब यहाँ इस हॉल में खाना खाओ।
जी।
तो सौ के सौ राजकुमार खाने के लिए हॉल में गए और जो ही अपने अपनी थाली के पास बैठे खाने के लिए, एक ग्रास भी मुंह में नहीं लिया कि शिकारी कुत्ते इतने आए, इतना दौड़े, सब राजकुमार वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गए, भाग गए। शिकारी कुत्तों से सब डर गए। एक राजकुमार वहाँ बैठा रहा, उसने आराम से खाना खाया। अब सबने राजा के पास जाके कंप्लेन की कि आपने राजकुमारों के साथ ऐसा व्यवहार क्यों करवाया। तो उस राजकुमार से पूछा कि भाई तुमने खाना कैसे खा लिया, ये निन्यानवे भागे, तुम कैसे रह गए? उसने कहा मैं तो आराम से खाना खाया, निन्यानवे नाइन्टी नाइन थालियाँ पड़ी थी, एक एक कुत्तों को एक एक सरकाता गया, एक एक सरकाता गया, वो अपना खाना खाते रहे और मैं अपना खाना आराम से खा लिया। तो जो अपना घर भरना जानते हैं, अपना ही स्वार्थ सिद्ध करते हैं, वो किसी काम के नहीं होते।
जी।
और जो दूसरों के भी भला सोते हैं, अपना भी पेट भर लेते हैं और दूसरा का भी पेट भर लेते हैं। तो आखिर उस राजकुमार को राज्य का अधिकारी बनाया गया। तो आज प्रशासन वालों को भी यही सोचना चाहिए कि इसी तरह है, हम अपना ही स्वार्थ नहीं सीधे, पूरी जनता का भी कल्याण करें, पूरी जनता जो गरीब है उनका भी भला करें, गरीबी को ये शोषण नहीं करके उनके लिए भी कुछ सुख सुविधाएं जुटाएं, तब तो एक बात है, लोकतंत्र की सफलता है।
जी। जी।
नहीं तो बेचारे गरीब तो बैठे रहते हैं झुग्गी झोंपड़ी में, कैसे सड़कों पर अपना जीवन बिता रहे हैं, उनकी तरफ भी देखना चाहिए और गरीबों को भी अपनी ईमानदारी से, नशा मुक्ति से अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए।
जी।
तो एक हम देखते हैं कि नशा मुक्त कैसे हो, ये हमारा एक अप्रमाद केंद्र है कान। वहाँ पर यदि हम ग्रीन कलर का ध्यान करते हैं और इसके साथ दो तीन टिप्स और रखते हैं तो नशे की आदत धीरे धीरे छूट जाती है। हम देखें भाई एक दिन में हो जाए वो तो कोई जादू नहीं है, लेकिन पूरे मनोयोग से, पूरी भावनाओं के साथ यदि व्यक्ति इसमें लगता है और कुछ उसको समझाना भी पड़ता है कि तुम इस तरह नशा कर रहे हो, एक तो तुम्हारे शरीर में तुम्हारी लीवर खराब हो रही है, तुम्हारे फेफड़े खराब हो रहे हैं, हो सकता है तुमको थोड़ा सा आनंद मिल जाता होगा, लेकिन वो आनंद आनंद नहीं होता है।
जी। जी।
तुम आनंद ऐसा प्राप्त करो जिससे तुम्हारा परिवार भी सुखी बने और तुम भी सुखी बनो। तो इसके लिए हम महाप्राण ध्वनि करते हैं। तो इसमें क्या है, ये हमारा है ज्ञान केंद्र।
जी।
ये ज्ञान केंद्र, ये तीनों उंगलियां सीधी रहती हैं और उसको ऐसे करके सावधानी से बैठते हैं। पूरा शरीर बिल्कुल स्थिर, शिथिल और तनाव मुक्त रहे, गर्दन सीधी रहे, कहीं भी अकड़न न हो।
जी। जी।
उसके बाद हम पैर के दाहिने पैर के अंगूठे से लेकर सिर तक एक एक अवयव पर ध्यान केंद्रित करते हुए पूरे शरीर को रिलैक्स कर दें। रिलैक्स करने के बाद हम आंखें बंद करके पहले एक महाप्राण ध्वनि होती है। महाप्राण ध्वनि में क्या होता है कि पहले हम पूरा श्वास अंदर भरते हैं और श्वास भी व्यक्ति आज गलत तरीके से ले रहा है। ये श्वास का तरीका ये होता है कि जब हम श्वास लें तो हमारा पेट फूलना चाहिए। पेट की मांसपेशी, जैसे गुब्बारे में हवा भरते हैं तो वो फूलता है, वैसे ही हमारा पेट श्वास भरते हुए धीरे धीरे श्वास को अंदर तक ले जाएं और पेट फूले, और जब श्वास छोड़ें तो हमारा पेट सिकुड़ना चाहिए।
अच्छा। जी।
तो ऐसा करते करते हम महाप्राण ध्वनि करते हैं। तो पहले पूरा श्वास भर लेते हैं अंदर, फिर छोड़ते हुए एक जैसे फूल पर भंवरा गुंजारमान करता है ना, उस तरह एक मुंह की ध्वनि होती है जो हम गले और नाक से मिश्रित होकर उस ध्वनि को करते हैं। वो ध्वनि करते समय आप स्वयं अनुभव करें कि सिर पर यहाँ जहाँ हमारा ज्ञान केंद्र है वहाँ पर आप हाथ रख के देखिए कि कैसी आवाज़ यहाँ पर आ रही है।
जी।
हाँ, वहाँ वाइब्रेशन हो रहे हैं और वो वाइब्रेशन हमारे यहाँ के सारे न्यूरॉन्स को एक्टिवेट करता है, जागृत करता है।
वाइब्रेशंस होनी चाहिए वहाँ। जी। अच्छा।
तो वो बार-बार करने से हम खुद महसूस करने लग जाएंगे कि किस तरह हमारा मन भी एकाग्र हो रहा है। नहीं तो आदमी यहाँ बैठा और मन कहाँ कहाँ उछाले मार रहा है।
बिल्कुल।
तो एक महाप्राण ध्वनि आपको करके बताती हूँ।
जी।
फिर गहरा लंबा सांस लें।
जी।
इस तरह यदि आप सात बार नियमित सुबह सुबह करते हैं तो फिर आप देखिए आप में क्या चेंजिंग आती है, आपके मन में क्या बदलाव आता है, आपके भावों में क्या बदलाव आता है, कैसे आप बुरे विचार दूर कर सकते हैं और किस तरह आप जीवन व्यवहार को बदल सकते हैं।
जी।
आपका क्रोध, अहंकार, इसके लिए भी एक प्रयोग है कि अब ये सारा महाप्राण ध्वनि करके इधर हमारा इतनी सी दूर में दो केंद्र है, एक तो ये दर्शन केंद्र है और ये ज्योति केंद्र है।
अच्छा।
जहाँ इतनी सी दूर में ये है हमारा दर्शन केंद्र, ऊपर जहाँ बिंदी है वहाँ हमारा ज्योति केंद्र, इतनी सी दूर में दो केंद्र है।
जी।
तो हम दर्शन केंद्र पे तो करते हैं, जैसे सूर्य उदय होता है तो उसकी अरुणा, अरुण रंग का लालिमा होती है, वो कलर यहाँ पर देखें। आंखें जैसे हमने पूरा शरीर शिथिल करके पूरा वही रहेगा और महाप्राण ध्वनि रहेगी। उसके बाद यहाँ पर यदि हम मन को केंद्रित करके, चित्त को केंद्रित करके अरुण की लालिमा देखें, उगते हुए सूर्य की, उसको कल्पना से उधर देखते जाएं।
जी।
और दूसरा जहाँ हमारा ज्योति केंद्र है वहाँ पर हम ब्राइट वाइट कलर देखें, जैसे चंद्रमा की रश्मियाँ, पूरा चांद, पूर्णिमा का चांद, उसकी पूरी रश्मि हमारे यहाँ पर गिर रही है मस्तिष्क पे और वो भीतर तक जा रही है।
अच्छा। जी।
और ऐसे करते करते जैसे पूरा भीतर तक गया और फिर वो रश्मि हमारे पूरे शरीर में गिर रही है। तो ऐसी कल्पना करते करते हम इस रश्मियों से ब्राइट वाइट कलर से स्नान कर रहे हैं। फिर चारों तरफ ब्राइट वाइट कलर का घेरा जिसके अंदर हमारा शरीर पड़ा है और हम एक आनंद की अनुभूति कर रहे हैं।
जी।
ऐसा आनंद जो हमने कभी देखा नहीं, जो हम आज इस ध्यान के माध्यम से, इस कायोत्सर्ग के माध्यम से कर रहे हैं। तो एक ध्यान की अधिक अलग ही पद्धति, निराली पद्धति है।
जी।
लेकिन इतना सा बताने से तो बस आप समझ सकते हैं, बाकी खुद स्वयं करेंगे तो आप मालूम पड़ता है कि कैसा ये ध्यान है, उससे हमारे जीवन में कैसे प्रकाश हो सकता है और हम कैसे बदल सकते हैं।
जी। और ये एक साइकिल है।
तो
अगर हम ये, जैसे आपने बोला कि दिन में अगर सात बार करें तो इसके अंदर से जो अंतर्मन की शांति पैदा होती है, उससे हमारा माइंड ओपन होता है कि हमारे जो गुरुओं के विचार हैं, हमारी जो भगवान महावीर की वाणी है, उसे हम शायद समझने की और ज़्यादा कोशिश करेंगे, क्योंकि हम अब अपने आप से जुड़ चुके हैं, अपने अंदर एक शीतलता लेकर आ चुके हैं, एक एक जो ठहराव है वो अगर हम लेकर आने की कोशिश करें तो शायद हम जुड़ सकें हमारे गुरुओं की वाणी से, महावीर स्वामी की वाणी से, अहिंसा की इस वाणी से, और सत्य सत्य बोलना, अपने आप से जुड़ना, अपने अंदर वो एक शीतलता और संयम लेकर आना, ये सारा कुछ हम जुड़ सकते हैं अगर हम अपने आप में वो ठहराव और वो शांति लेकर आने की कोशिश करें।
बिल्कुल बिल्कुल आप कर सकते हैं, लेकिन ये सात बार बोले सुबह सुबह, पूरे दिन में जब खाना खा लिया तो वो कोई काम का नहीं है।
जी।
ऐसे आप क्या है कि यदि आप ऑफिस में बैठे हैं, दो मिनट का आपके पास समय है, खाली बैठे हैं, पूरे विचार आ रहे हैं।
जी।
जब आदमी खाली बैठा रहे तो खाली दिमाग तो शैतान का घर होता है। कुछ न कुछ एक मन इतना दौड़ता है कि हम यहाँ बैठे हैं, कहाँ कहाँ एक मिनटों में क्या सेकंडों में कहाँ अलंग पलंग चला जाता है।
जी। जी।
तो यदि हम ये दीर्घ श्वास परीक्षा है, हम दो मिनट भी बैठे हैं तो ऐसे मुँह करते हो थोड़ा डिस्टर्ब होता होगा किसी को, भी अपने एक एकांत स्थान में कर सकते हैं। लेकिन ये दीर्घ श्वास की परीक्षा है ना, वो आप कहीं भी कर सकते हैं, टीवी देखते देखते भी कर सकते हैं। जैसे गहरा लंबा श्वास लिया, वापस गहरा लंबा श्वास छोड़ा, धीरे धीरे गहरा लंबा श्वास लिया, धीरे धीरे गहरा लंबा श्वास छोड़ा।
जी।
अब एक मिनट में कितना श्वास लेना, ये भी एक नियम है। जो संन्यासी और हुए हैं तो बहुत महान आदमी हैं, उनका तो व्यक्तित्व ही निराला होता है। लेकिन एक देखते हैं जिसका मन ज़्यादा चंचल होता है, जो काम क्रोध में जाता रहता है, उस समय उसका श्वास आप गिनती करो, काउंटिंग करो तो तीस चालीस तक चले जाती है सांस की काउंटिंग।
बहुत तेज़ी से सांस लेते हैं, जी।
हाँ, बहुत श्वास तेज है। और एक नॉर्मल श्वास जो लेता है वो पंद्रह सत्रह इतना सोलह सत्रह तक आता है। और जो हम श्वास की गति को धीरे धीरे लंबाई जाते हैं, दीर्घ श्वास लेते जाते हैं, तो हम एक मिनट में पंद्रह से तेरह हो जाता है, बारह हो जाता है, इलेवन हो जाता है, टेन हो जाता है, और नाइन एट ऐसे करते करते जो महापुरुष होते हैं, महान व्यक्तित्व होते हैं, वो तो एक मिनट में एक सांस भी लेते हैं।
अच्छा।
वो उनकी साधना बहुत उच्च कोटि की होती है। वो अपने साधना से इतना अपना जीवन निखार लेते हैं कि उनको बहुत से ज्ञान हो जाते हैं। वो कहाँ कहाँ तक उनकी पहुँच हो जाती है, कहाँ कहाँ बैठे, यहाँ बैठे बैठे कहाँ कहाँ की वो सीमाएं देख लेते हैं। तो उनके पास
जैसे हमारे महावीर स्वामी जी हैं, एक बहुत ही नई चीज़ सिखाई है आपने हमें, दीर्घ श्वास लेना और हाँ, महाप्राण ध्वनि तो जी, तो
महाप्राण ध्वनि, ज्योति केंद्र परीक्षा और आपके अरुणिमा दर्शन केंद्र परीक्षा।
जी।
लेकिन भगवान महावीर ने चार तरह के व्यक्ति भी बताए हैं।
जी।
दुनिया में चार तरह के व्यक्ति हैं। परमात्मा, महात्मा, सदात्मा और दुरात्मा। अब भगवान महावीर तो खुद मुक्त हो गए, इसलिए परमात्मा बन गए।
जी।
भगवान महावीर हमारे बीच नहीं है आज, मुक्त हो गए हैं, लेकिन उनके विचार आज भी जीवित हैं।
जी।
उनके विचार आज हजारों वर्षों के बाद भी उनकी प्रतिध्वनियाँ गुंजित हो रही है।
जी।
ये एक ऐसा यंत्र हमारे पास नहीं है, यदि वो यंत्र लगा के सुने तो उनकी प्रतिध्वनियाँ, उनके विचार हमारे को आज तक भी सुनाई देते हैं।
शायद हमें उस यंत्र की ज़रूरत ही नहीं, शायद हमें अब हमारा अंतर्मन खोलना है।
वो खोलना हो तो वो भी हो सकता है,
तो यंत्र यंत्र तो बाहर का माध्यम होता है। ज़रूरत है आज की आज हम अपने अंतर्मन को खोलें और महावीर स्वामी की इस वाणी को अपने अंदर समाने की कोशिश करें।
समाहित करें। महात्मा आज दुनिया में बहुत हैं, परमात्मा तो मुक्त हो गए, वो तो हम उनका तो खाली प्रकाश दे सकते हैं, लेकिन महात्मा तो ऐसे होते हैं जैसे साधु संत जन होते हैं।
जी। जी।
सदात्मा सदात्मा होती है जो उनके अनुयायी उनके थोड़ा बहुत अपना जीवन बदलते हैं, लड़ाई झगड़ा नहीं करते, अहिंसा को मानते हैं, वो होते हैं सदात्मा। और दुरात्मा जिनका काम होता है आतंकवाद फैलाना, लड़ाई झगड़ा करना और करना। हम कम से कम सदात्मा तो बनकर रहे, महात्मा हम नहीं बन सकते, पर दुरात्मा क्यों बने?
जी। जी।
हम अपने जीवन को सदात्मा बनाएं, सद आत्मा बनकर हम रहें। अगर आंखों में मुस्कान है तो इंसान तुमसे दूर नहीं, और यदि पंखों में उड़ान है तो आसमान तुमसे दूर नहीं।
अरे वाह!
डाली पर बैठकर विहग ने यही गीत गाया कि श्रद्धा में अगर जान है तो भगवान तुमसे दूर नहीं, श्रद्धा में अगर जान है तो भगवान तुमसे दूर नहीं। ये श्रद्धा के साथ हमने जीवन में भगवान महावीर की वाणी को उतारते हैं।
बहुत ही खूबसूरत, जी।
गुरुदेव तुलसी आचार्य महाप्रज्ञ आचार्य महाश्रम जी वर्तमान में जो ये कार्य कर रहे हैं, उनकी वाणी को हम अपने जीवन में उतारते हैं तो हम अपने जीवन को प्रकाश में बना सकते हैं और सद्गुणों से हम प्रभावित होकर के सद्गुण में बन सकते हैं।
जी, बहुत ही आपके खूबसूरत विचार है। ये दिखता है कि आप महावीर स्वामी के उनके टीचिंग्स के साथ इतनी जुड़ी हैं कि आप, आप आपने ये कोशिश करी है कि दूरदर्शन के माध्यम से कई संस्थाओं में जाकर महावीर स्वामी की इस वाणी को लोगों तक पहुंचाने की आपकी ये जो कोशिश है उसको हम नमन करते हैं, उसका हम बहुत बहुत जी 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 जी।
मैं तो स्कूलों में भी जाती हूँ, कॉलेजों में भी जाती हूँ और वहाँ भी महावीर वाणी, मतलब महावीर क्यों बोले हम किसी संप्रदाय विशेष की बात नहीं है, अपने जीवन को अच्छा बनाने की बात है।
इसीलिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि जी, इसीलिए आज हम निर्मला जी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि वो आज हमारे साथ दूरदर्शन के स्टूडियो में आई, महावीर स्वामी के इस इस खूबसूरत सी वाणी को आज उन्होंने हमसे अवगत कराया, हमारे दर्शकों से हमसे बात करी। और बहुत ही एक उनकी पूरी इस इंटरव्यू का एक मूल सार जो मुझे ये मिला है कि हमें हमारा अंतर्मन शांत करके संयम के साथ जीने की ये कोशिश करनी चाहिए, ताकि हम महावीर स्वामी की इस वाणी को, हम जो गुरु को मानते हैं उन सब की वाणी को अपने अंदर समाने की एक बहुत ही एकजुट कोशिश करें। आज मेरे सारे दर्शकों को महावीर जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत अभिनंदन। आपका बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे साथ दूरदर्शन की इस खास प्रस्तुति में हमारे साथ जुड़े। अ, मैं पूनम गोलेच्छा निर्मला जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और
आप भी ध्यान से सुना आपने मेरी बात को, इसलिए मैं भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ।
<laughs> जी।
और आपने कितना अच्छा एक बनाया है अपना, वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा, इसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ।
जी। Thank you, थैंक यू. दूरदर्शन के मेरे सारी, सारे दर्शकों को बहुत बहुत शुक्रिया। मैं पूनम गोलेच्छा आज आपसे विदा लेती हूँ। Thank you.